नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंकर, आप देख रहे हैं Money9. समय हो गया है आपके पसंदीदा साप्ताहिक कार्यक्रम Economicom का, अर्थात की नई किश्त के साथ मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से अर्थात पर चर्चा शुरू करें उससे पहले आपको बता दें कि आज शो में खास क्या-क्या है। शुरुआत अर्थात से, फिर आपके सवालों के जवाब, फिर आपके इनकम की बात। इनकम की बात के बाद हम बात करेंगे किस्सों के सिक्के पर, उसकी झलक आपको दिखाएंगे कि इतिहास का कौन सा पन्ना पलटा गया, कौन सा सिक्का खनका जिसको अंशुमान जी ने बुन दिया। इसके बाद चलते चलते आपको बताएंगे एक खास किताब या वेब सीरीज के बारे में जो अंशुमान जी आपको देखना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, रिकमेंड करना चाहते हैं कि आप इस वीकेंड में देख लीजिए। शुरुआत करते हैं, चर्चा करते हैं, उससे पहले अब आपको बताते हैं कि अर्थात का विषय क्या है। अर्थात का विषय इस बार थोड़ा ऐसा है जो दरअसल चर्चाओं में नहीं रहता है, जो दरअसल बहुत सुर्खियां नहीं बटोरता है हाल फिलहाल में। आज हम चर्चा करेंगे जापान पर। नई बहस जब भी शुरू होती हो डिमांड की, नई बहस शुरू होती हो महंगाई की, नई बहस शुरू होती हो नई टेक्नोलॉजी की, स्टार्टअप की, तो आपने देखा होगा कि ज़्यादातर नाम कौन से आते हैं। नाम आते हैं अमेरिका का, नाम आया भारत का, नाम आया चीन का, नाम आते हैं अन्य देशों के। जापान कहीं इन सुर्खियों से दूर था, खो गया था, नहीं मिलता था, केंद्र में चर्चाओं के नहीं आता था। ठीक है, आर्थिक महाशक्ति था, लेकिन उसकी अपनी कुछ ऐसी समस्याएं थीं जो पुरानी थीं, जो लगातार चलती चली आ रही थीं, और यही वजह थी कि वो अचानक दुनिया की नज़रों से, कम से कम उन सुर्खियों से दूर हो गया था। लेकिन अचानक कुछ बदला, नया सूरज जापान में उगा और अब जापान को देखने का नज़रिया नया हो गया। पूरी दुनिया की आंखें, पूरे दुनिया के निवेशकों की आंखें नई हो गईं जापान को देखने के लिए। ऐसा क्या हुआ? जापान में क्या कुछ बदला? जापान में क्या कुछ ऐसा हो गया था जिसकी वजह से जापान सुर्खियों से दूर हो गया था? आज पूरी बात जापान के साथ। चीन की बात की, कर्ज कैसे देता है, फिर भारत की बात की, डिमांड क्या होता है। अब आज आपको एशिया की और एक बड़ी अर्थव्यवस्था में लेके चलते हैं, जापान में। वहां कुछ क्या हो रहा है आप ये जानेंगे। यकीन मानिए इस अर्थात के बाद जापान के बारे में आप बहुत कुछ ऐसा जान जाएंगे जो आपको आने वाले दिनों में जगह-जगह खबरों में दिखेगा, पता चलेगा। शुरुआत अंशुमान जी अर्थात की करते हैं जापान से ही, और अंशुमान जी ये कह रहे हैं कि जापान अब फिर से चर्चाओं में लौट रहा है। सर, ऐसा क्यों?
शुभम, Economicom में आप सबका स्वागत है। <clears throat> जापान को आ, आ, इस समय चर्चा में लाने की या Economicom में शामिल करने की वजह क्या थी, ये आपको शुरुआत में ही सुनते ही सुन, आ, समझ में आ जाएगा कि हम जापान पर अचानक ऐसी चर्चा क्यों कर रहे हैं। बहुत सारी ऐसी सुर्खियां जो शायद आपकी आंखों की निगाहों के सामने से गुजरी होंगी या नहीं गुजरी होंगी, उनका मतलब आप नहीं समझ पाए होंगे। आप इसे समझ कर या Economicom से इस बार मैं इस बार संवाद करके जान पाएंगे कि अच्छा ये भी हो रहा है, हम हमें हमारे पास इसकी सूचना शायद नहीं थी। थी। आ, अगर आप पिछले बीते एक दो दशकों में दुनिया में हेडलाइंस का कोई ऑडिट करें, कोई पहचान, कोई पड़ताल करें या कोई एनालिसिस करें, तो आपको दिखेगा कि जापान के हिस्से में सबसे कम खबरें आती हैं। जापान के हिस्से में खबरें ही नहीं होती। आप भी अगर रोज़ खबरों से की दुनिया से गुजरते हैं, टीवी पर, अखबारों में, इंटरनेट पर, तो जापान से जुड़ी हुई खबरें आपको ज़्यादा नहीं दिखती होंगी। बीते साल जापान से आई बड़ी खबरों की बात हम करें, अगर आप जापान के को बहुत करीब से जाकर नहीं जानना चाहते तो सुर्खियां नहीं बनता जापान। पिछले साल जापान से आई सबसे बड़ी खबर बुरी खबर थी। जुलाई में जब जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे की हत्या कर दी गई थी, उस हत्या की खबर के साथ जापान सुर्खियों में वापस लौटा था, यह माना था, लेकिन वो उस खबर को आप चिंताजनक या संकट वाली खबर मान सकते हैं। इससे पहले जो सुर्खी बनी थी वो थी ओलंपिक की। पहली बार ऐसा हुआ दशकों बाद ओलंपिक के इतिहास में कि कोविड के कारण ओलंपिक आयोजित नहीं हो सका और उसे एक साल देरी से आयोजित करना पड़ा और जापान की अर्थव्यवस्था पर उसका असर पड़ा। तो दो सुर्खियां जो आपने कोविड के दौरान जापान से सुनी, वो दोनों सुर्खियां जापान के लिए खतरनाक और जापान के लिए नकारात्मक निगेटिव सुर्खियां थीं। एक पूर्व प्रधानमंत्री की हत्या और एक ओलंपिक नहीं हो पाना। दरअसल पिछले दो दशकों से अगर आप देखें, भारत दुनिया की अर्थव्यवस्था को करीब से समझने वाले, देखने वाले, पढ़ने वाले, शोध करने वाले लोग ये जानते रहेंगे कि जानते होंगे कि आपने भी पिछले दो डिकेड से जापान की अर्थव्यवस्था के बारे में, जापान की इकॉनमी के बारे में कुछ बहुत बड़ा, बहुत बहुत प्रॉमिसिंग, बहुत उत्साहवर्धक कुछ नहीं सुना होगा। आ, जो पूरा का पूरा टेक्नोलॉजी का नया इस नया दौर आया, जिसमें कि हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक जा तकनीक को जाते हुए देखा, क्लाउड कंप्यूटिंग, ऑटोमोबाइल की नई तकनीकें, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की की टेक्नोलॉजी, सोशल नेटवर्क्स की टेक्नोलॉजी, वो जापान जो तकनीक की बुनियादी भूमि था, शुरुआती भूमि था, पूरा जो तकनीकी नवोन्मेष हमें हमारे सामने दिखाई दिया उसमें जापान कहीं नहीं था। जापान की जिक का जिक्र किसी भी कंपनी के तौर पर नहीं होता। आज आपको दुनिया में टेक्नोलॉजी स्पेस में जितनी बड़ी कंपनियां दिखती हैं उनमें से कोई कंपनी जापान की नहीं है। जो नए आधुनिक तकनीकों में, में सारी कंपनियों पर यूरोप और अमेरिका की कंपनियों का कब्जा है। दरअसल दो उन्नीस सौ नब्बे के बाद दुनिया की मुख्य धारा में, आर्थिक मुख्य धारा में जापान को एक जिद्दी मंदी में फंसा हुआ देश, जो अंतहीन डिफ्लेशन का शिकार है, जहां कभी डिफ्लेशन ख़त्म नहीं होती और आबादी बूढ़ी होती चली चली जा रही है, एक ऐसे देश के तौर पर इसकी पहचान मिली थी। धीमे धीमे जापान 1990 के दशक के बाद अच्छी सुर्खियों से, भविष्य की सुर्खियों से बाहर हो गया था और इसकी जगह नए सवेरे की बात चीन में होती थी। जापान मंच से विदा हुआ और वही सारी सुर्खियां चीन के पास आईं। आज आधुनिक तकनीक में भी जितनी सुर्खियां चीन के पास हैं, जापान के पास नहीं थी। लेकिन 2022 जैसे ही बदला, अचानक जापान में कुछ खास हुआ, एक बड़ी करवट ली जापान ने, ऐसा दिखाई देता है। बैंकरों और निवेशकों ने अचानक अपनी रिपोर्ट्स में जापान को उगते हुए सूर्य का देश लिखना शुरू कर दिया। फिर अचानक क्या हो गया? 2022 के अंत तक तो आ, कुछ ऐसा नहीं था। 2021-22 में तो जापान की वही पहचान थी कि जापान में मंदी है, जापान में आबादी बूढ़ी हो रही है, जापान डिफ्लेशन में है, वहाँ से ऊपर नहीं पाएगा।
अचानक जनवरी के बाद से कई नाम बड़े निवेशक, नामचीन निवेशक, उनके नाम हम आपको आगे बताएंगे, वो जापान पहुंचने लगे। आ, मई महीने में में जापान एक नई सुर्खी में आया जब हिरोशिमा में जी सेवन शिखर सम्मेलन की बैठक हुई। हालांकि वहाँ सामान्य रूप से ऐसी बैठकें, डिप्लोमेटिक बैठकें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अलग देशों में होती रहती हैं, जापान में इससे पहले भी हुई होंगी, पर हिरोशिमा की बैठक से ज़्यादा चर्चा जापान में एक और शख्सियत के पहुंचने की थी। हाँ, उस दौरे ने अर्थव्यवस्था की आर्थिक दुनिया को, स्टॉक मार्केट की और शेयर बाजार की दुनिया को इतनी बड़ी सुर्खी दी जो शायद जापान की हिरोशिमा में जुटे दुनिया के राष्ट्राध्यक्ष भी, जितनी जितने देशों के जी सात देशों के प्रमुख पहुंचे थे, वो भी उतनी बड़ी सुर्खी नहीं बना पाए, क्योंकि आर्थिक दुनिया के लिए इस तरीके की कूटनीतिक बैठकें आम हैं, वो दुनिया के किसी भी देश में होती रहती हैं। हुआ ये कि वॉरेन बफे, जो दुनिया के सबसे प्रसिद्ध निवेशक हैं, उनके बारे में आपको बताने की आ, क्या ज़रूरत, अप्रैल के महीने में जापान पहुंचे। बफे आमतौर पर इस तरीके की यात्राएं कम करते हैं आ, कि वो किसी दूसरे देश में जाएं। अचानक अप्रैल में पहुंचे और उन्होंने वहां पहुंच के जो ऐलान किया उसने पूरी दुनिया को चौंकाया, खासतौर से निवेश की दुनिया को चौंकाया। बफे ने कहा, ये सप्ताह वो जापान में थे, उन्होंने कहा कि उसी सप्ताह उनकी जो कंपनी है बर्कशायर हैथवे, जो सब बड़ी इन्वेस्टर है दुनिया की, उसने जापान की पांच बड़ी ट्रेडिंग कंपनियों में छः अरब डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है। जापान की जो पांच सबसे बड़ी ट्रेडिंग कंपनियां हैं, है और इनमें इन कंपनियों में बर्कशायर हैथवे ने यानी वॉरेन बफे की फर्म ने साढ़े सात परसेंट की हिस्सेदारी खरीद ली है। आ, ये पांच कंपनियां कौन हैं, नाम आपने भी सुने होंगे। पांच कंपनियां हैं मित्सुबिशी, मित्सुई, इटोचू, मुरुबेनी और सुमितोमो। ये पांच बड़ी कंपनियां हैं। इन कंपनियों को जापान के लोग सोगोसोशा कहते हैं। जापान में कंपनियों के लिए, व्यवस्थाओं के लिए एक नई तरीके की टर्मिनोलॉजी, एक, एक अपनी भाषा है जापान की, जिसे आप आगे भी सुनेंगे। आ, इन कंपनियों को सोगोसोशा कहा जाता है, यानी जापान के सबसे बड़े ट्रेडिंग हाउस हैं। इन पांच के बाहर जापान की ट्रेडिंग और एक्सपोर्ट आपको कम मिलेगी, इनके पास सब कुछ है जापान में। ये इनका पूरी दुनिया में फैला हुआ नेटवर्क है, इनके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, बहुत सारी सेवाएं हैं और इन कंपनियों का टोटल टर्नओवर एक दशमलव एक ट्रिलियन डॉलर है। एक दशमलव एक ट्रिलियन डॉलर के टर्नओवर की कंपनियां हैं। बफे ने 2020 में पहली बार, निवेशक कैसे दूर की देखते हैं, आप वॉरेन बफे के निवेश के की तकनीक को भी इस बात से समझ सकते हैं। बफे ने 2020 में पहली बार इन कंपनियों में निवेश किया था, यानी कोविड के बीचों बीच में, जब कोविड चल रहा था, दुनिया में कोई भी ऐसी खबरें नहीं थी, तब 2020 में वॉरेन बफे ने इन पांच सोगो सोशा, इन पांच कंपनियों में निवेश किया था। 2021 में उन्होंने अपनी हिस्सेदारी इसमें बढ़ा दी थी, इन्हीं कंपनियों में निवेश में अपनी हिस्सेदारी बढ़ा दी थी। लेकिन अप्रैल में जो उन्होंने किया उससे पूरी दुनिया में काफ़ी उथल पुथल मची कि बफे वहाँ गए और उन्होंने छः बिलियन डॉलर एक साथ बर्कशायर हैथवे का, का लगा दिया, खासतौर से उस अर्थव्यवस्था में जिस अर्थव्यवस्था को लेकर दुनिया में इमेज मंदी में फंसी होने की, डिफ्लेशन में की अर्थव्यवस्था में बनी हुई। बफे चाइना में भी निवेश कर सकते थे, अमेरिका की कंपनियों में भी निवेश कर सकते थे, उन्होंने जापान में वापस जाकर निवेश किया।
इसी अप्रैल तक बफे की यात्रा के आसपास ही दुनिया के और भी निवेशक, अकेले बफे नहीं, दुनिया के बाकी निवेशक भी जापान के को कुछ दूसरे नज़रिए से देखने लगे थे और कुछ नए आंकड़े पढ़ने लगे थे। अप्रैल के महीने में, में जापान में जब जी सेवन की बैठक चल रही थी उस समय तक जापान का सितारा ऊपर चढ़ने लगा था। आ, मई के अं, के अंतिम के अंतिम सप्ताह में, इस चार्ट को देखिएगा, मई के अंतिम सप्ताह में जब हिरोशिमा में जी पर जी तेरह जी सात की बैठक चल रही थी तब जापान का शेयर बाजार टोक्यो का निकेई तैंतीस साल के सर्वोच्च स्तर पर पहुंच गया था। जापान के लिए बिल्कुल चौंकाने वाली घटना थी। दुनिया के लोगों को, को भी, दुनिया के निवेशकों को जो शेयर बाजार को करीब से देखते हैं, दुनिया के निवेश को करीब से देखते हैं, उनके लिए आश्चर्य था ये सुर्खी कि जापान का शेयर बाजार तैंतीस साल के सर्वोच्च, तैंतीस साल के सर्वोच्च स्तर पर पहुंच गया।
तैतीस साल
नहीं तो जापान के शेयर बाजार में मंदी और सुस्ती के अलावा कुछ सुनाई नहीं देता था। अप्रैल में, एक अप्रैल के महीने में विदेशी निवेशकों ने, फॉरेन इन्वेस्टर ने, जापान ने इस बाजार में पंद्रह दशमलव चार बिलियन डॉलर का निवेश कर दिया।
निवेश किया।
आपने आखिरी बार कब सुना था ये कि जापान के शेयर बाजार में विदेशी निवेशकों ने इतना बड़ा निवेश किया है? विदेशी निवेशकों का निवेश तो चीन के बाजारों में सुनाई देता है या भारत के बाजार में या, या जो इमर्जिंग अर्थव्यवस्थाएं या जो नई अर्थव्यवस्थाएं उनमें दिखाई देता है। ये है वो जापान की बड़ी करवट जिसे हम इस बार समझने की कोशिश करेंगे कि जापान के भीतर आखिर हो क्या रहा है।
तो सीधा सवाल ये कि ये सब कुछ अचानक बदलने कैसे लगा?
जापान, इसके बदलाव के पीछे जापान में काफ़ी कुछ नए बदलाव पिछले कुछ महीनों में हुए। दरअसल जापान एक बिल्कुल दूसरे तरीके की अर्थव्यवस्था है और पूरी दुनिया एक दूसरे तरीके से अर्थव्यवस्था को को लेती है। पूरी दुनिया में जब हर नया आंकड़ा हमारे सामने जो आता है वो मंदी और महंगाई का खतरा बताता है। महंगाई का खतरा तो सारे लोग बता रहे हैं। जापान जो मंदी का मंदी का एक तरह से लती बन चुका था, जापान में मंदी आदत हो चुकी थी, वहाँ निवेशकों के झुंड बराबर पहुँचने लगे और बन, आ, बन, आ, पहुँचे हैं। इसकी वजह से वक्त की एक बड़ी करवट है जो जापान में ली जा रही है परिस्थितियों के आधार पर, जैसा जापान में में अपेक्षा नहीं की जाती थी। बहुतों का मानना है, और आप आंकड़ों को देखें और डेटा को देखें, हम आगे भी आपको बताएंगे, बहुत सारे लोगों का और जापान की अर्थव्यवस्था को करीब से समझने वालों का मानना है कि जापान एक नेमत का, एक, एक बड़े, बड़े आशीर्वाद का, एक बड़ी कृपा का बहुत बीस साल से इंतज़ार कर रहा था। महामारी के बाद वो कृपा आ गई, जापान का सितारा चमक उठा और ये वो आशीर्वाद है महंगाई का। वो महंगाई जो अमेरिका की खलनायक है, भारत में गरीबी बढ़ाती है, यूरोप को मंदी में धकेल देती है, अमेरिका जापान के शेयर बाजार उसी महंगाई की अगवानी के नगाड़े बजा रहे हैं, उसी महंगाई की अगवानी का उत्सव मना रहे हैं जो महंगाई जापान में आकर आके पहुंची है।
महंगाई का
अब आप कहेंगे महंगाई से बड़ा कोई अभिशाप नहीं है, वास्तविक बात है। और यही अर्थव्यवस्था की खूबसूरती है, यही इसकी दिलचस्पी इकोनॉमी की है कि अर्थव्यवस्था में कभी बाइनरीज नहीं होती कि आप इधर जो सही है वो दूसरी तरफ गलत हो सकता है। महंगाई अभिशाप है, दुनिया भर में के बैंकर्स ब्याज दरें बढ़ा रहे हैं, अमेरिका ने ब्याज दरों में बढ़ोतरी रोकी भी है तो दो बार और बढ़ाने की बात कह दी है। सब जगह ब्याज दरों में बढ़ोतरी की है बढ़ाकर मंदी लाने के जतन चल रहे हैं कि महंगाई टिकाऊ ना हो जाए, महंगाई को रोका जा सके। लेकिन जापान के लिए ये महंगाई वरदान बन गई है, क्योंकि जापान एक ऐसी भयानक महंगाई से, जो कि एक अजीब परिस्थिति से निकली थी, उस गर्त में जाकर जा फंसा था जिसने जापान की एक पूरी पीढ़ी ख़त्म कर दी और जापान के लिए के लिए लगभग 20 साल का, 20 से 25 साल के पूरे दो दशक बर्बाद कर दी। और ऐसा भी दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में कभी नहीं हुआ कि एक अचानक तेजी से दौड़ती अर्थव्यवस्था 20 साल के भीतर कमज़ोर पड़कर, सिकुड़कर हाशिए पर सिमट गई हो, सिर्फ इस वजह से कि उसके पास महंगाई नहीं थी, नहीं थी।
महंगाई।
और आज महंगाई की वापसी है तो वॉरेन बफे भी पहुंच रहे हैं, जी सेवन देशों के, के लोग भी पहुंच रहे हैं और शेयर बाजार भी ऊपर जा रहा है।
सर, एक बड़ी बात यही है कि आपने कहा कि गर्त में चली गई थी, वहाँ से अब वापसी कर रही है। गर्त में गई क्यों थी? ये कहानी कहाँ से शुरू होती है इसके गर्त में जाने की?
कहानी, बात ज़्यादा पुरानी नहीं है और ज़्यादा इतनी नई भी नहीं है। आ, दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं के में आ, हाल के बदलावों में सबसे बड़ा घटनाक्रम है जिसने कि दुनिया के एक देश को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। दरअसल हुआ है कि पर्ल हार्बर पर आ, जब जापान ने हमला किया, आ, जापान आ, दूसरे विश्व युद्ध के समय जापान की सरकार उसी तरीके के इंपीरियलिज्म पर, पर से उसी तरीके के पूरी दुनिया के हिस्से पर कब्जा करने के, के ख्वाब देखती थी जैसा ख्वाब हिटलर उस समय देख रहे थे, और जापान ने पर्ल हार्बर पर कब्जा किया। हिटलर इधर यूरोप को रौंद रहा था, उधर जापान एशिया को रौंद रहा था। जापान ने पूरे एशिया में आतंक फैला दिया था अपनी सेना का और हमले करने शुरू कर दिए थे। इसका चरम आया। पर्ल पर्ल हार्बर की तबाही का बदला लेने के लिए अमेरिका ने जापान पर दुनिया का सबसे बड़ा हमला किया, जिसको कि जो परमाणु हमला था, एटम बम गिरा हिरोशिमा नागासाकी पे। परमाणु हमले की विभीषिका भयावह थी, किस्सा आप बराबर सुन चुके हैं, हम इसका आर्थिक पहलू आपको बताते हैं। लेकिन बम चलाने वालों को, बम डालने वालों को बम डालने का बाद में अपराध बोध भी हुआ, गिल्ट भी हुआ, क्योंकि दुनिया के एक देश को देश को सजा देने के लिए या उसकी उसकी जो सैन्य महत्वाकांक्षाएं थीं उनको सीमित करने के लिए बड़ी सजा थी। और इसलिए दुनिया ने जापान के पुनर्निर्माण के लिए अपने बाजार खोल दिए, जापान के निर्यातों के लिए बाजार पूरा खोल दिया गया और जापान में से की अर्थव्यवस्था का पुनर्निर्माण शुरू हो गया। देखते देखते शुभम, इतनी जल्दी देखते देखते जापान आ, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया।
बन गया,
लगभग एक ही दो दशक में दो दशक में जापान की स्थिति हो गई। 1955 से 1973 के बीच जापान की इकोनॉमिक ग्रोथ रेट 9 परसेंट रही। 9 परसेंट की विकास दर जापान की तब थी जिसके लिए हम आज भी स्ट्रगल कर रहे हैं। भारत के तौर पर पहुंचने के लिए हम नहीं पहुंच पाते। चीन ने कुछ समय तक 9 परसेंट की आर्थिक विकास दर हासिल की। जापान ने लगातार एक लंबे समय तक, दो ढाई दशकों तक आठ और नौ फीसदी की आर्थिक विकास दर हासिल की थी छोटे से देश के रूप में।
हासिल की।
1990 की जब मंदी आई, जहां से क्राइसिस शुरू होती है, तब भी जापान की अर्थव्यवस्था की आर्थिक की विकास दर पाँच फीसदी के आसपास औसत थी। हालांकि थोड़ी सी गिरावट उन्नीस सौ पचासी के बाद शुरू हो गई थी।
आप याद करिए कुछ पुराने पुरानी चर्चाएं जो आप आज से 10 या 12 साल पहले सुनते थे, 20 साल पहले सुनते थे, या आपके घर में आने वाला कोई विदेश से व्यक्ति बाहर से कुछ ऐसी चीज़ें लेकर आता था, वो मेड इन चाइना नहीं होती थी, वो मेड इन जापान होती, जापान से होती थी।
जापान होती थी।
जापान के ब्रांड, जापान का मतलब था नई तकनीकें, जापान का मतलब था नई कंपनियां, सोनी, मित्सुबिशी, टीवी तक, Sony, Mitsubishi, Honda, Canon, Nikon, ये सब कंपनियां उन लोगों में जो कि भारत में उदारीकरण से पहले के परिवार थे, उन परिवारों में ये सब चीज़ें दिखती थी और ये सारे ब्रांड्स जापान के होते थे, जहां आज आपको चीन के ब्रांड्स दिखाई देते हैं, ये सारे ब्रांड जापान से आते थे।
कैलकुलेटर से लेकर टीवी तक।
दूसरे विश्व युद्ध के बाद केवल तीन डिकेट्स में तीस साल लगे जापान को और दुनिया की वो इकोनॉमिक सुपर पावर हो गया। यानी इस पूरे घटनाक्रम ने जापान को एक दूसरी ही परिस्थिति में पहुंचा दिया। उन्नीस सौ अस्सी के दशक में जैसा होता है कि अर्थव्यवस्थाएं बहुत तेजी से दौड़ती हैं तो उनमें थकान आती है। उन्नीस सौ अस्सी के दशक में जापान की अर्थव्यवस्था थकने लगी थी इस विकास दर के बाद, तेज विकास दर के बाद, इसलिए अस्सी, बयासी, तिरासी के आसपास विकास दर में कमी आई थी, लेकिन मंदी नहीं थी। पाँच से छः फीसदी की आर्थिक विकास दर बनी हुई थी। इधर अमेरिका में ब्याज दरें बढ़ी, कई सारे अलग अलग घटनाक्रम हुए जिसमें कि अरब इजराइल वार था, जिसको का जिक्र आप पिछले किसी इकोनॉमिकम एक हिस्सों के सिक्के में सुन चुके होंगे। पॉल वोल्कर अमेरिका के फेडरल रिजर्व के गवर्नर बने, उन्होंने ब्याज दरों में बढ़ोतरी की क्योंकि में की थी, अब रिजर्व की, और उसके बाद अमेरिका में महंगाई पर नियंत्रण किया गया, जो हमें आज अभी जीरोम पावल करते दिखाई दे रहे हैं। जब ये पूरी प्रक्रिया खत्म हुई और रोनाल्ड रीगन अमेरिका के राष्ट्रपति बने, उस समय अमेरिका में अमेरिकी डॉलर में अमेरिका में महंगाई खत्म हो रही थी और डॉलर मजबूत होने लगा था। अमेरिका की महंगाई सीमित होते होते डॉलर में मजबूती आ गई थी। अब हुआ यह कि रोनाल्ड रीगन के पास जब रोनाल्ड रीगन व्हाइट हाउस में बैठे तब उन्हें ये पता चला कि अमेरिका के निर्यात तो टूट रहे हैं, क्योंकि अमेरिका की करेंसी डॉलर इतनी मजबूत है कि उसके मुकाबले अमेरिका के बाजार में माल बेचने वाले जो देश हैं उनमें जापान सबसे बड़ा देश था। उस समय जापान का सबसे बड़ा ट्रेड भागीदार था। जापान और यूरोप, जापान और जर्मनी दो ऐसी अर्थव्यवस्थाएं थीं जो उस दौरान अमेरिका के सबसे बड़े एक्सपोर्टर थे, यानी अमेरिका को सबसे ज़्यादा सामान बेचते थे। यहाँ से आने वाला सामान सस्ता था, अमेरिकी डॉलर की मजबूती के कारण अमेरिका के निर्यातक सामान नहीं बेच पाते थे। वो दौर था अस्सी का, जब जापान की कारें, जापान के कैमरे, जापान की तकनीकें आपको अमेरिका के बाजारों में छाई हुई मिलती थी। जापान की तक से आने वाला आ, सामान अमेरिका में बिकता था और अमेरिका का ट्रेड डेफिसिट, व्यापार घाटा चरम स्तर पर था। जापान के और जर्मनी के पास अच्छा खासा डॉलर का भंडार था जो आज चीन के पास आपको दिखता है, और इस विदेशी मुद्रा को वो अमेरिका के बॉन्ड्स में लगाते थे जैसा आज चीन कर रहा है। यानी लगभग चीन जैसी परिस्थिति, जो चीन की परिस्थिति आपको दो हज़ार के दशक में दिखती है, वैसी ही स्थिति जापान के अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में थी। अमेरिका की कंपनियां ये चाहती थी कि आयात को महंगा किया जाए, इंपोर्ट को महंगा किया जाए, कुछ ऐसा किया जाए जिससे कि जापान से आने वाला जो सामान है वो सस्ता ना रह सके, जिससे कि वो भारतीय अमेरिका की कंपनियां अपना उत्पादन बढ़ा सके और उनकी कंपटीशन, उनका उनकी कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ सके और दुनिया में होड़ के लिए वो जापान को हरा सके। क्योंकि जापान चूंकि सस्ता सामान बनाता था चीन की तरह, तो पूरी दुनिया में जापान का सामान उस दौरान बिकता था। अब वहाँ बाजार में ब्याज दरें भी कम हो रही थीं क्योंकि पॉल वोल्कर के दौर की महंगाई का दौर ख़त्म हो चुका था।
अमेरिका ने एक अनोखा काम किया। दुनिया के इतिहास में ऐसा समझौता कभी नहीं हुआ, इस तरीके के, के समझौते इतिहास में दर्ज होते हैं। आ, अमेरिका ने अपने जितने भी प्रमुख व्यापार भागीदार थे, जिसमें उन सारे यूरोप के और एशिया के प्रमुख व्यापार भागीदारों को अपनी मुद्राओं के अवमूल्यन पर, जिसे कि पुनर्मूल्यांकन भी कहा जाता है, उस पर सहमत कर लिया गया। ऐसा नहीं होता कभी, अनोखा समझौता था। बाईस दिसंबर बाईस सितंबर उन्नीस सौ पचासी का दिन था, न्यूयॉर्क का प्लाजा होटल था। उस प्लाजा होटल में एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ, जिसे दुनिया प्लाजा एकॉर्ड कहती है। इस समझौते में तब पश्चिम जर्मनी था, जर्मनी का एकीकरण नहीं हुआ था। पश्चिम जर्मनी, ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका और जापान ने दस्तखत किए। इसे आप मशहूर कहिए या कुख्यात कहिए, पर यह कुख्यात, यही वो कुख्यात प्लाजा एकॉर्ड था जहां से जापान के संकट की बुनियाद शुरू होती है। इसके बाद अमेरिकी डॉलर का 50 परसेंट डिवैल्यूएशन हुआ। अमेरिका ने अपने इतिहास में डॉलर का इंटरवीन्ड डिवैल्यूएशन इससे पहले कभी इस तरह से नहीं किया था। 50 परसेंट अमेरिका का डॉलर डिवैल्यू हुआ और जापान, फ्रांस, ब्रिटेन और जर्मनी की मुद्राएं इतनी ही महंगी हो गई। यानी इनके इनके बैंकों ने और इनकी सरकारों ने अपनी मुद्राओं को 50 फीसदी उनकी कीमत बढ़ा दी। इसके और ये पहला बार मौका था जब इनके बैंकों ने अपने विदेशी मुद्रा बाजार में सीधा दखल दिया था। जैसे भारत का आरबीआई तो अक्सर मुद्रा के के भारतीय रुपए की कीमत को स्थिर रखने में, बनाए रखने में दखल करता है, चीन भी करता है, पर आमतौर पर दुनिया की बड़ी अर्थव्यवस्थाएं विदेशी मुद्रा बाजारों में दखल नहीं देती।
नहीं करती,
अब यही वो समय था जब दुनिया में विश्व व्यापार खोलने को लेकर नई सहमति बन सहमति बननी शुरू हुई। इस पर कभी फिर चर्चा करेंगे। ग्लोबलाइजेशन की शुरुआत का क्षण भी यहीं से आता है, प्लाजा एकॉर्ड के साथ भी। लेकिन ये समझौता जापान पर बुरी तरह भारी पड़ा। जापान की जान निर्यात में बसती थी, जापान एक्सपोर्टर था और उस एक्सपोर्ट को चुनौती देने के लिए अमेरिकी कंपनियों ने ने अपने यहाँ अपनी करेंसी को कमज़ोर करने के लिए अमेरिका को राजी कर लिया था। येन की कीमत अचानक बढ़ने लगी, मजबूत होने लगा। जापान के जितने एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री थी वो छः ही महीने में लड़खड़ाने लगी, एकदम उनके निर्यात टूटने लगे क्योंकि येन महंगा हो रहा था। हुआ क्या कि ऐसी स्थिति में सरकार में सरकारें क्या करती हैं, वही जो भारत की सरकार करती है, दुनिया में करती है, उस समय भी तब ये स्थिति थी। जापान के केंद्रीय बैंक ने अचानक अपनी ब्याज दरें घटा दी, कर्ज सस्ता कर दिया कि इकोनॉमी को सस्ती पूंजी का सपोर्ट दिया जा सके। जापान के बैंकों के पास ये बड़ी नसीहत है, हम आगे इस बारे में जिक्र भी करेंगे आपसे। जापान के सेंट्रल बैंक ने अपने ब्याज दरों में कटौती कर दी, बाजार में सस्ती पूंजी आ गई एकदम। उस सस्ती पूंजी से स्टॉक मार्केट में बबल क्रिएट हो गया क्योंकि पूंजी तर कर स्टॉक मार्केट में पहुंचने लगी, कंपनियों के शेयर हवा गुब्बारे की तरह हवा में उड़ने लगे। इसके बाद रियल एस्टेट में निवेश होने लगा एकदम। जापान में वैसे भी रियल एस्टेट की कमी है, जापान छोटा सा देश है, अचल संपत्ति ज़मीन की कमी है, ज़मीन की कीमतें रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गई। साफ साफ दिखने लगा कि अमेरिका की जापान की अर्थव्यवस्था में बबल बन चुका है। जापान के केंद्रीय बैंक ने उस दौरान एक बड़ी गलती की, उसने अचानक इसे रोकने के लिए ब्याज दरें फिर बढ़ा दी, यानी एक तरफ ब्याज दरें कम की गई, उन्नीस बस इसके बाद तो सब बिखर गया, सब ध्वस्त हो गया। उन्नीस सौ नवासी में जापान के शेयर बाजार बुरी तरह टूट के ज़मीन पर आ गए। उन्नीस तक जब दुनिया में लिबरलाइजेशन शुरू हो रहा था, जब भारत शायद अपने पहले आर्थिक उदारीकरण के कदम, अपने जो शिशु कदम थे वो बढ़ाने की कोशिश कर रहा था, दस्तखत कर रहा था अपने बाजार को खोलने के लिए, उस वक्त उन्नीस सौ बानवे में अमेरिका का स्टॉक मार्केट साठ परसेंट टूट गया था, प्रॉपर्टी मार्केट सत्तर परसेंट क्रैश कर गया था। और उन्नीस सौ इक्यानबे के पहले दो साल यानी बानवे तिरानवे के आसपास जब चीन की अर्थव्यवस्था तेजी से ग्रोथ की तरफ जा रही थी, भारत जैसे देश अपना उदारीकरण शुरू कर रहे थे, जापान गहरी मंदी में चला गया था। जब ग्लोब जब ग्लोबलाइजेशन के का, के जेट्स पूरी दुनिया में तैर रहे थे, लोग ग्लोबलाइजेशन की बात कर रहे थे, तब दुनिया की पहली और सबसे बड़ी इंडस्ट्रियल सुपर पावर डिफ्लेशन में चली गई। जापान के बैंकों ने साल दर साल पूंजी सस्ती रखी। केंद्रीय बैंक ने रिकॉर्ड समय में, दुनिया के किसी भी देश में ऐसा नहीं होगा जहां जीरो रेट के ऊपर ब्याज दर पर कर्ज इतने लंबे समय तक दिया जाए, लेकिन न जापान में कीमतें बढ़ी न डिमांड बढ़ी।
ना मांग बढ़े,
इसके बाद जापानी कंपनियों के एक्सपोर्ट टूटने लगे। जापान ने जैसे ही जो जो बाजार गंवाया उसे चीन ने लपक लिया। यानी आप मान सकते हैं कि 1990 में दुनिया में जापान युग की समाप्ति होती है, अवसान होता है और चीन के युग की शुरुआत होती है।
जो कि शुरुआत।
यहाँ से चीन के, और अब हम वापस लौटकर वहाँ आ गए हैं जहाँ पर जापान की अर्थव्यवस्था में वापस इसे सीएलएसए ने अपनी एक ताजी रिपोर्ट में उगते हुए सूर्य का देश फिर लिखना शुरू किया है।
तो सर ये उगते हुए सूर्य का देश जब बन रहा है तो महंगाई तो एक था जो मुंह मांगी मुराद थी वो पूरी, और कौन-कौन से मोर्चे पर ऐसी मुरादें थीं जो इसी समय पूरी हो रही हैं?
जापान की एक कई मुरादें एक साथ पूरी हो रही हैं। काफ़ी दिलचस्प है जापान को इस समय करीब से देखना। बफे जैसे इन्वेस्टर्स अचानक इतना पैसा लेकर जापान की तरफ नहीं दौड़ पड़े। दुनिया में और भी बड़ी कंपनियां जहां पर निवेश किया जा सकता है। जापान में चार बदलाव एक साथ हो रहे हैं शुभम, जो कभी अरसे से नहीं हुए। और संयोग जब बनता है परिस्थितियों का अर्थव्यवस्थाओं में तो इसी तरह से बदलाव होते हैं। पहला बदलाव, जापान दशकों से महंगाई के लिए तरस रहा था। डिफ्लेशन वहां की सबसे बड़ी समस्या थी। डिफ्लेशन यानी कीमतें इतनी संकुचित हो गई कि कोई मुनाफे ही नहीं बचे, कंपनियों को दुनिया के बाजार में मांग नहीं मिलती। आ, येन की जो मजबूती प्ला, प्लाजा अकॉर्ड से आई थी उसने जाने का नाम ही नहीं लिया। उसके बाद येन इतना मजबूत हो गया, येन को सेफ हेवन करेंसी तो माना गया डॉलर के मुकाबले पर, उस सेफ हेवन करेंसी का नुकसान जापान के निर्यातकों को होना शुरू हुआ। आ, इसलिए जब एक्सपोर्ट प्रतिस्पर्धात्मक नहीं रहे तो जापान, ये जापान के डिफ्लेशन का चार्ट देखिए, जापान के के इन्फ्लेशन रेट का चार्ट देखिए और इसे रोकक्रम देखिए। जापान में महंगाई का ताज़ा आंकड़ा पढ़ के निवेशक पार्टी कर रहे हैं। जापान में महंगाई दर तीन दशमलव दो फीसदी पर है इस समय। ऐसा लगता है जैसे उनको उनको, उनको उन्हें उनके लिए उन्हें आ, इससे बड़ी और कोई नेमत नहीं हो सकती, जो एक डिकेड का सब सबसे ऊंचा स्तर है, दस साल की सबसे ज़्यादा ऊंचे स्तर पर महंगाई है। जापान का जो बैंक है उसके लिए तो महंगाई की दर दो फीसदी है टारगेट, उसने भी किया, जैसे अमेरिका में भी दो फीसदी की दर टारगेट की जाती है। लेकिन जापान का केंद्रीय बैंक मंत्र जाप करते हुए उसे बढ़ने देना चाहता है, उसमें हाथ भी नहीं डालना चाहता है कि महंगाई की दर दो परसेंट से बढ़कर तीन दशमलव दो फीसदी हो गई है। उसको लगता है कि बढ़ती हुई महंगाई से बाजार में वापसी होगी, कीमतें बढ़ेंगी, थोड़ा सा मार्जिन्स बढ़ेंगे कंपनियों के, तो आगे काम शुरू करेंगी। ये पहली नेमत है जो जापान की महंगाई दर तीन दशमलव दो फीसदी के पास पहुंचने के बाद दुनिया के निवेशकों का नज़रिया जापान के लिए बदला है। दूसरी नेमत या दूसरी मुराद जो जापान की पूरी हुई, आ, आ, पिछला वित्त वर्ष जो बीता जापान में, उसमें शुरुआती महीनों में जापान में वेत, में वेतन नहीं बढ़े थे, जबकि महंगाई दर बढ़ी थी। लेकिन अभी निक्केई की एशिया की एक ताज़ी रिपोर्ट में पढ़ रहा था, उसमें पता चला कि मार्च में खत्म हुआ जब साल है, जब अमेरिका में, जब जापान में औसत वेतन करीब एक दशमलव नौ परसेंट बढ़े, यानी लोगों की तनख्वाहें बढ़ना शुरू हुई। इकतीस साल में सबसे ज़्यादा बड़ी बढ़ोतरी है जापान में। थर्टी वन ईयर्स में पहली बार अमेरिका में लोगों के वेतन में दो फीसदी के आसपास तक की बढ़ोतरी हुई। क्योंकि डिफ्लेशन थी, जिंदगी जीने की लागत ही नहीं बढ़ रही थी, तो लोगों के वेतन भी नहीं बढ़ रहे थे और जीवन स्तर भी नहीं बढ़ रहे थे।
नहीं बढ़ रहे थे,
आप जापान के जो लेबर यूनियन है, उन्होंने पहली बार कई दशकों में जो अपने नेगोशिएटेड या अपनी जो बातचीत के जरिए वेतन में बढ़ोतरी हासिल की अपनी कंपनियों से, वो औसत तीन दशमलव सात परसेंट है, यानी महंगाई की दर से ज़्यादा है।
ज़्यादा है,
और ये भी इकतीस साल का सबसे ऊंचा स्तर है। सब कुछ तैंतीस साल में पहली बार हो रहा है जापान में, तीस इकतीस साल में पहली बार ऐसा हो रहा है, इतनी इतने ज़्यादा वेतन बढ़े हैं। अब हालांकि बहुत सारे लोग मान रहे हैं कि जापान में श्रमिकों की कमी है, आबादी बुढ़ी हो, हो रही है, लोग युवा नहीं हैं, लेकिन जापान का श्रम बाजार बढ़ने लगा है, लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसे पहुंचने शुरू हैं और ये मंदी की आदत पड़ी हुई अर्थव्यवस्था के लिए आशीर्वाद से कम नहीं है। ये दूसरी मुराद है। तीसरी मुराद ये कि जापान का एक बहुत पुराना अपशकुन है जो दूर होने लगा है, और वो अपशकुन प्लाजा अकॉर्ड्स के साथ शुरू हुआ था, जिसका किस्सा हमने आपको सुनाया। वो अपशकुन ये है कि अब येन कमज़ोर होने लगा है। येन की मजबूती जापान की का संकट की जड़ है। येन मजबूत रहा तो जापान का निर्यात टूट रहा था। ब्याज दरें बढ़ी, अमेरिका में डॉलर की मजबूती हुई, यू आई, यूक्रेन में युद्ध की वजह से महंगाई आई, इन सारी चीज़ों से येन अमेरिकी डॉलर की तुलना में डिवैल्यू होने लगा, कमज़ोर होने लगा। और इस येन की जो कमजोरी है, इसलिए जापान के अब इस समय अगर आप मौजूदा परिस्थिति में देखें तो 20 साल का न्यूनतम स्तर है येन का अमेरिकी डॉलर के मुकाबले। 20 साल के न्यूनतम स्तर पर येन की कीमत है, है और इसका सीधा फायदा जापान के निर्यातकों को मिल रहा है।
न्यूनतम स्तर पर
और इसलिए जापान का केंद्रीय बैंक अपने यहाँ ब्याज दरें नहीं बढ़ा रहा है, शून्य पर ही बराबर ब्याज दरें बनी हुई हैं, क्योंकि येन की मजबूती जापानी अर्थव्यवस्था के निवेशकों को चाहिए। लंबे समय से इसका इंतज़ार कर रहे थे। लंबे समय के बाद जापान की कंपनियों को, ट्रेडिंग हाउसेस हाउसेस को अपने पक्ष में मुद्रा का संतुलन दिखाई दिया है। जापान में इंपोर्ट भी महंगे हुए हैं, लेकिन लंबे डिफ्लेशन के बाद बैंक ऑफ जापान और कंपनियों को लग रहा है कि येन की कमजोरी और महंगाई को रोकने की ज़रूरत नहीं है। अब आप समझे वारेन बफे ने अमेरिका जापान की ट्रेडिंग कंपनियों में पैसा क्यों लगाया, जापान की जो पांच ट्रेडिंग कंपनियां सोगो सोशा है उनमें निवेश क्यों किया।
क्यों लगाया?
और चौथी बात, ये जापान का सबसे अंधेरा और सबसे दागी चेहरा है। दुनिया में सबसे खराब कॉर्पोरेट गवर्नेंस अगर कहीं है तो जापान की कंपनियों में। जापान की कंपनियों की कॉर्पोरेट गवर्नेंस पूरी दुनिया में सबसे कुख्यात है, है। जापान के, के जो मेगा कॉर्पोरेशंस हैं वो एक सिस्टम पर चलते हैं जिसको किरेत्सु कहा जाता है। इसमें कंपनियां एक बड़े समूह में असंख्य कंपनियां होती हैं और उनके बीच में बहुत जटिल परतदार हिस्सेदारी होती है। कौन किससे मुनाफा लेती, कौन किसको क्या इन्वेस्टमेंट देती है, कौन किसके जरिए पैसा घुमाती है, इसके बारे में पता नहीं है। और दूसरी चीज़ है कि जापान के बैंक भी कॉर्पोरेट पॉलिटिक्स में बहुत इन्वॉल्व होते हैं। जापान के बैंक कॉर्पोरेट्स में कंपनियों के भीतर दखल रखते हैं और अपने तरह से चीज़ें बदलते हैं। आ, जैसे अमेरिका में एनरॉन का घोटाला हुआ था, अमेरिका में जापान में हर पाँच छः साल में एक बड़ा कॉर्पोरेट स्कैम आता है। लाइव डोर स्कैम था, तोशिबा का आर्थिक का स्कैम था, जो अभी हाल के दशकों में ही पिछले सात आठ दस सालों में हुए हैं। जापान की सरकार कॉर्पोरेट गवर्नेंस को ठीक करने की कोशिश करती है, पर जापान की कंपनियां बहुत बड़ी हैं और बहुत ताकत है उनके पास, राजनीतिक रूप से बड़ी ताकत है, इसलिए वहाँ सरकारें इन कंपनियों का कुछ बड़ा बदलाव नहीं कर पाती। लेकिन अब चूंकि तीस साल की नसीहत है, कंपनियों के मुनाफे भी गिर रहे हैं, निर्यात भी गिर रहे हैं, जापान के मेगा कॉरपोरेशन सिकुड़ रहे हैं, तो जापान में कुछ ऐसे घटनाक्रम हुए हैं जिन घटनाक्रम के कारण जापान की कॉर्पोरेट गवर्नेंस भी सुधरने की उम्मीद बनी है। अभी हाल में जापान के प्रधानमंत्री, पिछले साल की बात है, जब यूनाइटेड नेशंस का की एनुअल जनरल मीटिंग थी, तो जापान के प्रधानमंत्री किशिदा फूमियो न्यूयॉर्क में थे और उन्होंने अमेरिका में न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में एक, एक बैठक को संबोधित किया और उन्होंने भी कहा कि अमेरिका में कि जापान में अब कॉर्पोरेट रिफॉर्म शुरू हो गए हैं, ज़्यादातर कंपनियों में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आ गए। आप कल्पना करेंगे जापान की कंपनियों में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है नहीं। जापान की कंपनियों में जो मालिक कहता है उसका वचन ही शासन होता है। जब है आ, उन्होंने ये भी कहा कि जापान की सरकार ने कंपनियों को इस बात के लिए राजी किया है कि बैंकों का दखल इसमें किया जाए। जापान की कंपनियां विदेशी प्रोफेशनल्स को नौकरियां नहीं देती हैं अपने ऊपर में, बोर्ड के लेवल के ऊपर, पर अब वो विदेश के प्रोफेशनल्स को भी नौकरियां देने लगी हैं, जिसके कारण कंपनियों के कामकाज और मुनाफे बेहतर हुए हैं। और एक बड़ा काम जापान में जो पिछले दो साल के अंदर हुआ है वो इन्वेस्टर्स एक्टिवेशन है। विदेशी निवेशकों ने और घरेलू निवेशकों ने जापान की कंपनियों के अंदर जो चल रहा है उसे बाहर लाना, उसे सार्वजनिक करना, उसे खोलना शुरू कर दिया है। विसल ब्लोअर सामने आने लगे हैं। सोनी कॉरपोरेशन में, तोशिबा में इन निवेशकों के दबाव के कारण बड़े फैसले हुए हैं, प्रबंधन को इस्तीफा देना पड़ा है, प्रबंधन बदलना पड़ा है। तो जापान की जो विराट दिग्गज कंपनियां हैं जो एक बड़े बड़े कैप्सूल में काम करती हैं, जिनके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो किसी को नहीं पता चलती, वो बदलने लगा है। और इस बदल बदली हुई कॉर्पोरेट का जो नज़रिया है, जो कॉर्पोरेट गवर्नेंस में में थोड़ी चेंज आ रहा है, वो भी निवेशकों को पसंद आ रहा है।
पसंद आ रहे हैं। सर, अब ये सब कुछ इतनी नेमतें एक साथ बरस रही हैं, चीज़ें बदल रही हैं, क्या दुनिया भर के निवेशक भी जापान की उम्मीदों में वो उम्मीदें देख रहे हैं?
हाँ, और जापान के इन परिस्थितियों में जापान में, क्योंकि जापान एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर है, मौजूद चीज़ें मौजूद हैं, इसकी उम्मीदें देख रहे हैं। अब हुआ ये कि मई के, इसकी एक और वजह, इसकी केवल यही वजह नहीं कि जापान के भीतर क्या नियमतें हैं, इससे बाहर का भी एक घटनाक्रम है जो समझना ज़रूरी है, जिसके कारण अचानक पूरी दुनिया में आ, का जापान के प्रति, खासतौर से निवेशकों का नज़रिया, पॉलिटिकली तो नहीं, जो निवेशक हैं, फिनेंशियल निवेशक हैं, वित्तीय निवेशक, उनका नज़रिया जापान को लेकर बदला है। दरअसल ये हुआ कि मई के तीसरे सप्ताह में जी सेवन देशों की जो बैठक हुई हिरोशिमा में, जब वहाँ राष्ट्राध्यक्ष थे जो बाइडन, ऋषि सुनक, जब हिरोशिमा में में अलग अलग फोटो सेशन करा रहे थे, बयान दे रहे थे, उसी वक्त बैंक ऑफ सिंगापुर ने इन्वेस्टर्स को एक रिपोर्ट भेजी, जो ग्लोबल बड़े इन्वेस्टर फर्म्स थे जो जापान में निवेश करने के में इंटरेस्टेड दिखाई देते थे, जिसका लिखा, जिसका शीर्षक था जापान राइजिंग सन। पहली बार दुनिया के किसी बड़े निवेश समूह ने जापान की अर्थव्यवस्था में बदलाव और जापान के भविष्य की, जापान को भविष्य में मिल रही संभावनाओं का विस्तार से जिक्र किया था। निवेशकों के बीच इस दस्तावेज की बेहद चर्चा थी। मेरी बात हो रही थी हिरोशिमा में उन लोगों से जो उस जिस सेवन की बैठक में मौजूद थे और उसके बाद भी वहाँ थे, उनके बीच में काफ़ी चर्चा थी, क्योंकि ये दस्तावेज ऐसा नहीं था कि जी सेवन की बैठक के साथ आया था, जापान ने अपनी उसमें ब्रांडिंग की थी, बल्कि हिरोशिमा की बैठक के तत्काल बाद सी एल एस ए ने, एक मेजर इंटरनेशनल फर्म है सी एल एस ए, उसने एक जापान फोरम का आयोजन किया वहाँ, जिस जो इस बैठक के बाद हुई थी, जहाँ 20 ट्रिलियन डॉलर के आसपास की एसेट संभालने वाले फंड्स जमा हुए। जापान के हाल फिलहाल के दशकों में इतने बड़े फोरम का आयोजन और इतने निवेशकों की इतनी बड़ी संख्या हिरोशिमा में नहीं पहुंची थी। और ये उस समय हो रहा था जब जापान का शेयर बाजार 33 साल के सर्वोच्च स्तर पर था। निवेशकों को ही लग रहा है कि केवल आर्थिक कारण, महंगाई की वापसी, ये इनकी कमज़ोरी, ये जो फंडामेंटल या मैक्रो इकोनॉमिक या मॉनेटरी रीजंस हैं, केवल इन्हीं वजह से जापान का सूर्य चढ़ने की उम्मीद नहीं की जा रही है, आ, उसी वजह से बदलाव नहीं आ रहे हैं। अमेरिका और चीन के बीच जो दूरी बढ़ रही है, जो डीकपलिंग शब्द का इस्तेमाल हो रहा है, इसके कारण कंपनियां अब अपनी योजनाएं बदल रही हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि कई कंपनियों ने स्पष्ट रूप से पुख्ता संकेत दिए हैं कि अब कंपनियां चीन की जगह जापान में निवेश करना चाहती हैं, क्योंकि अमेरिका और चीन के रिश्ते लगभग अब आ, दो ध्रुवों वाले पोल पर के तरफ पहुंच गए हैं। उन रिश्तों में भी कोई मौजूदा स्थिति में किस, किसी बदलाव की संभावना नहीं दिखाई दे रही। तो बड़ी कंपनियां इस टकराव से बचने के लिए जापान को एक तीसरे डेस्टिनेशन के तौर पर इस्तेमाल कर रही हैं। वो पहले भी कर सकती थी, लेकिन पहले ये चार चीज़ें नहीं थी जिनके बारे में हमने आपको जिक्र किया है।
नहीं थी।
जैसे कि सबसे बड़ा बड़ी घोषणा, ताज़ी घोषणा, अगर आप सुर्खियों में, कॉर्पोरेट सुर्खियों में रुचि रखते होंगे तो आपको पता चला होगा कि जो ताइवान की सबसे बड़ी चिप मेकर है टी एस एम सी, आ, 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 कोरिया की कंपनी सैमसंग और माइक्रॉन और अमेरिका की इंटेल, इन कंपनियों ने जापान में बड़े मैन्युफैक्चरिंग निवेश का ऐलान किया है। जापान में पहली बार बड़ी कंपनियां निवेश के लिए, लंबे समय बाद बड़ी कंपनियां चिप और टेक्नोलॉजी के निवेश के लिए जा रही हैं। आ, चीन की कारोबारी ताकत अकूत है, चीन के पास अभी भी दुनिया में सबसे बड़ी क्षमताएं हैं, दुनिया की सप्लाई चेन पर उसका दबदबा है, लेकिन ग्लोबल सप्लाई चेन में जापान की वापसी शुरू हो रही है और लोगों को लग रहा है निवेशकों को लग रहा है कि अमेरिका और चीन के रिश्ते खराब होने की स्थिति में चीन की अर्थव्यवस्था में मंदी की संभावना को देखते हुए जापान की संभावनाएँ बेहतर हैं और जापान ग्लोबल सप्लाई चेन में अपनी वापसी कर सकता है। अब देखिए, राइजिंग सन का देश इस, जो लिखा सिंगापुर के बैंक ने, उसके बाद जून के पहले सप्ताह में रिपोर्ट आई। दुनिया में हर अर्थव्यवस्था के आर्थिक विकास दर के आंकड़े आए। पूरी दुनिया में जापान एक अकेली ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसने मार्च 2023 के में एक दशमलव छः फीसदी की रिकॉर्ड बढ़ोतरी दर्ज की है। अकेली एक अर्थव्यवस्था है दुनिया की बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में, औद्योगिक अर्थव्यवस्थाओं में। और ये दर जितने भी एस्टीमेट जापान की ग्रोथ को लेकर किए गए थे उससे ज़्यादा है और बीच पिछली तिमाही की, की संख्या में दो गुनी है। बाकी सभी दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं के रिपोर्ट इनके जापान के सामने रखकर देखिए। चीन की अर्थव्यवस्था में गिरावट सुस्ती, भारतीय अर्थव्यवस्था में गिरावट सुस्ती, यूरोपीय जून की अर्थव्यवस्थाओं में मंदी, अमेरिका की अर्थव्यवस्था में गिरावट, केवल जापान गुलजार है। जापान की अर्थव्यवस्था में रिटर्न और ग्रोथ लौट रही है। यूरोजोन भी मंदी में फंस गया है। चीन की अर्थव्यवस्था में डिफ्लेशन आ रही है। चीन की अर्थव्यवस्था में अगर अगले तीन तिमाहियों तक चीन की अर्थव्यवस्था में वापस रिकवरी नहीं आई तो चीन में डिफ्लेशन का खतरा, डिफ्लेशन का खतरा बनता दिख रहा है।
डिफ्लेशन की स्थिति बनने लगी।
हालात जापान की वापसी के पक्ष में दिख रहे हैं। ये पिछले पाँच छः महीने के, के जो घटनाक्रम है उनके आधार पर हमने आंकड़ों को, को समझकर आपको बताने की कोशिश की कि दुनिया की अर्थव्यवस्था में जापान भी कभी हुआ था, था जो आज भी मौजूद है और अब वापसी कर रहा है। लेकिन जापान के पास एक बड़ी चुनौती है, जापान बुजुर्गों का देश है। जापान पर युवा के पास युवा श्रम शक्ति नहीं है, श्रमिकों की कमी है और यही उसकी सबसे बड़ी कमजोरी है। निवेशक अभी इस सवाल का जवाब नहीं देख पा रहे हैं। का जो जापान में जो वर्किंग एज वाली पॉपुलेशन है, कार्यशील आबादी की आयु है, बहुत तेज़ी से घट रही है। जापान की आबादी 2018 में एक सौ, ऐसी कार, कार्यशील आबादी 128 मिलियन थी जो 2021 में घट के 125, 126 मिलियन के आसपास रह गई है। लैंसेट ने एक आकलन किया था जिसमें बताया था कि इस सदी के अंत तक जापान में युवा कार्यशील आबादी केवल तिरपन मिलियन रह जाएगी, यानी पूरा, यानी पाँच करोड़ लोग जापान में बचेंगे और आ, लंबे समय में निवेश करने के लिए जापान को, आ, जापान को लोग चाहिए होंगे।
पाँच करोड़ लोग के
जापान की सरकार आ, बच्चे के जन्म पे हर दंपति को आठ लाख येन की सहायता देती है, बच्चे आबादी बढ़ाने के लिए आठ लाख येन देती है, लेकिन इसके बाद भी वहाँ आबादी बढ़ती नहीं है।
मांग नहीं लौट
ये लंबे समय से चल रहा है आबादी बढ़ाने की कोशिश। तो जापान में अगर मांग लौटती है तो जापान लौटेगी और निवेश होगा तो जापान को श्रमिकों का आयात करना पड़ेगा। जापान की डेमोग्राफी का यह आंकड़ा आपके सामने है जो आकलन हमें दो हज़ार तिरसठ तक का यूनाइटेड नेशंस के चार्ट से मिला है। तो अगर जापान को अपने यहाँ नया निवेश आकर्षित करना है, सुमितोमो या मित्सुई जैसी बड़ी कंपनियों को अपने अपने पुराना जो गौरव है, जो पुरानी पुरानी ताकत वापस हासिल करनी है, तो उसे लेबर चाहिए और उसे श्रमिकों का आयात करना होगा। जापान इस मामले में बेहद कंजर्वेटिव, बहुत दकियानूसी देश है विदेश से श्रमिकों को बुलाने के मामले में। जापान की का समाज और जापान की कंपनियां क्या इस बात के लिए तैयार होंगी कि वो उतना ही ओपन लेबर मार्केट बना दें जैसा लेबर मार्केट अमेरिका में या बाकी जगह मौजूद है।
ग्रह नक्षत्र जापान के पक्ष में है, ऐसा लगता है कि स्टार्स जापान के फेवर में है। महंगाई के बाद भी अमेरिका जापान का बैंक, केंद्रीय बैंक ब्याज दरें नहीं बढ़ाना चाहता है। उसे पता है कि 1990 में उसने किस तरीके की गलती की थी और चुटकियों में सब कुछ बदल गया था, तो उसे लगता है कि धीमे धीमे करके अगर ब्याज दरें बढ़ाई भी जाएं तो तुरंत ब्याज दरें बढ़ाने का असर नहीं दिखना चाहिए, क्योंकि अभी बाजार में में तेज़ी आई है।
बदल गया था,
लेकिन ये खौफ भी जायज़ है, अभी भी जायज़ है कंपनियों के बीच में। मेरी इसको, इस Economicom को लिखते हुए, बात करते हुए कई सारे दुनिया के निवेशकों से बातचीत हुई, चर्चा हुई, जिनसे के जरिए मुझे पता चला कि उन्हें दो खौफ अभी भी हैं कि एक तो या तो आबादी नहीं बढ़ी या जापान के लेबर रूल्स नहीं चेंज हुए, लेबर लॉ चेंज नहीं हुए और बाहर से लेबर को आने की इजाज़त नहीं दी गई, या कंपनियों की गवर्नेंस नहीं सुधरी, कॉर्पोरेट गवर्नेंस में स्थायी बदलाव नहीं हो, हो तो फिर जापान में वापस स्थितियां हाथ से निकल सकती हैं और अब जापान दोबारा मंदी की लंबी सुरंग में जाने का रिस्क नहीं उठा उठा सकता।
नहीं ले सकता।
लेकिन फिलहाल पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं का चक्कर लगाइए, जापान में की घट के घटनाक्रम बेहद दिलचस्प है।
बिल्कुल, यानी कि जापान अब वापसी की गाड़ी में बैठ रहा है, अब वहाँ से जहाँ तक पहुँच गया था वहाँ से वापसी कर रहा है। शेयर बाजार फिर से ऊंचाई पे पहुँच रहे हैं, महंगाई फिर से वहाँ लौट रही है, सब कुछ वैसा हो रहा है जैसा होना चाहिए। ठीक है, एक दो किंतु परंतु हैं जो अंशुमान जी ने बताया, उनके जवाब जापान को ढूंढने होंगे। आगे बढ़ते हैं, अब आपकी अब बारी है आपके सवाल जवाबों की। सर, पहला सवाल आया है परीक्षित का। परीक्षित जी ये जानना चाहते हैं कि दुनिया को कर्ज देने के लिए चीन के पास इतना पैसा कहाँ से आया? उन्होंने वो हमारा Economicom देखा होगा जिसमें चीन कर्ज देता है, तो कहते हैं आज़ादी के बाद पाने के बाद चीन इतना अमीर कैसे हो गया और भारत इतना गरीब क्यों रह गया?
अब चीन के पास इतना पैसा इसलिए है कि चीन के पास दुनिया का सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार है। चीन दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, भारत उसकी तुलना में निर्यात के बाजार में बहुत छोटी ताकत है। चीन दुनिया के हर बाजार में हर जगह काबिज है। चीन ने अपने को निर्यात के जरिए महाशक्ति बनाया, उस निर्यात की महाशक्ति के जरिए डॉलर इकट्ठे किए और डॉलर एकत्र करने के बाद उस डॉलर का इस्तेमाल, पहले वो डॉलर्स का इस्तेमाल करके कर्ज देता था, अब वो अपनी मुद्रा और युआन के जरिए वो कर्ज देता है। हमने उसमें विस्तार से उस Economicom में बताया है कि चीन ने, ने डॉलर को भी पीछे कर दिया, वो अपनी मुद्रा में उसने कर्ज देना शुरू कर दिया। भारत के साथ चीन की तुलना इसलिए आ, करना संभव नहीं क्योंकि चीन का उदारीकरण थोड़ा पहले शुरू हुआ था। चीन ने अपनी अर्थव्यवस्था का को मैन्युफैक्चरिंग बेस्ड इकोनॉमी पर तैयार किया था और चीन के पास अब जो ताकत है वो तकनीक, विदेशी मुद्रा, डिप्लोमेसी, डिफेंस, इससे काफ़ी बनी बड़ी है। और जैसे जैसे लिबरलाइजेशन हुआ, ग्लोबलाइजेशन हुआ, चीन ने उस ग्लोबलाइजेशन का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया। भारत उस मामले में उतना लाभ दुनिया में ग्लोबलाइजेशन का नहीं ले पाया है। अभी भी अवसर है, अभी भी कुछ ऐसा किया जा सकता है जिससे कि हम इन बदलती परिस्थितियों का लाभ उठा सकें जिनमें चीन में डिफ्लेशन या मंदी की संभावना बनती दिखाई दे रही है।
अनुराग का सवाल है सर, दरअसल एक ही सवाल में दो सवाल हैं। अनुराग पहले तो ये जानना चाहते हैं कि दुनिया में अब कर्ज फिर से सस्ता होना शुरू होगा, चीज़ें यहाँ से लौटेंगी, ऐसी संभावना बन रही है। तो क्या इससे स्टार्टअप क्रांति भारत में दोबारा लौटेगी? और अगर लौटेगी तो नियामक ऐसे क्या कदम उठा लें कि जो गलतियां हमसे हुई वो ना हो?
कर्ज सस्ता होने की गुंजाइश फिलहाल अभी करीब छः महीनों तक तो नहीं दिखती, लेकिन हाँ, अगर आप अमेरिका के फेडरल रिजर्व के प्रमुख का ताज़ा बयान देखें तो उन्होंने दो बढ़ोतरी की बात और कही है। उसके बाद पाँच दशमलव छः फीसदी के आसपास अमेरिका में ब्याज दरें होंगी। यूरोप में भी अभी सस्ते होने के कर्ज की संभावना तो नहीं दिखती, कर्ज में बढ़ोतरी रुक सकती है। हाँ, अगर ये आ, कर्ज में कमी होती है तो वापस पूंजी लौटेगी, लेकिन आमतौर पर हमने ऐसा देखा नहीं। एक बिजनेस मॉडल्स एक पर्टिकुलर पीरियड में जाकर जब संकट में फंसते हैं सस्ती पूंजी के कारण, और ये क्रेडिट क्राइसिस नई नहीं है, पूरी दुनिया के इतिहास में पिछले 300-400 सालों से सस्ते कर्ज से पैदा होने वाले संकट आते हैं। उसके बाद जब वापसी करती है तो वो बिजनेस मॉडल्स बदलते हैं। भारतीय स्टार्टअप्स के लिए, दुनिया में स्टार्टअप क्रांति के लिए ये लर्निंग का मौका है। ये तो तय मानिए कि जब भी इससे वापसी होगी तो इतने स्टार्टअप्स तो नहीं होंगे, ना इतनी डिमांड होगी, ना इतनी नौकरियां होंगी, लेकिन जो होंगे वो शायद इस तूफान से बचकर निकले हुए होंगे और तब तक स्टार्टअप्स अपने कामकाज के तौर तरीके बदल चुके होंगे, रेवेन्यू स्ट्रीम्स डेवलप करने की कोशिश कर रहे होंगे, यानी सिर्फ और सिर्फ जिसको कि <clears throat> जॉन केनेथ गालब्रेथ ने बेजल कहा था, एक किस्म की ऐसी अर्थव्यवस्था जो गुब्बारे की तरह चलती है, उससे वो बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। भारतीय नियामक अभी फिलहाल स्टार्टअप इकॉनमी में कोई दखल नहीं दे रहे हैं। स्टार्टअप कंपनियां अपनी अपनी तरीके से अपनी परिस्थितियां संभालने की कोशिश कर रही हैं। भारतीय स्टार्टअप्स में देखने वाली बात यह है कि जब उन्हें अब पूंजी नहीं मिल रही है तब वो कर्ज के जाल में फंस रहे हैं। बायजूस इसका सबसे ताज़ा उदाहरण है। और अब अगर स्टार्टअप कंपनियों ने एक तरह से आ, नया निवेश न मिलने के बाद कर्ज लेना शुरू कर दिया तो ऐसी बात होगी कि जैसे आप तवे से चूल्हे में आकर गिरे।
तवे से चूल्हे में आके गिरे। आगे बढ़ते हैं, अब बात है इनकम की। इनकम की बात आज की बड़ी अनोखी है, बड़ी निराली है, बड़ी नए तरीके की बात है। इनकम की बात में अभी हाल में अंशुमान जी ने एक नया शो शुरू कराया, उसमें बड़ा चुन चुन के हम खबरों को लाते हैं, स्टॉक्स को लाते हैं। क्या है वो खबरें, क्या है वो स्टॉक्स, कैसे वो काम करते हैं, ये समझते हैं। सर, इनकम के खाने में क्या खास?
एक शो Money9 के, के ऐप पर और यूट्यूब पर आपको मिलता है, जिसमें अपने विशेषज्ञों से बात करके आपके लिए चुनकर वो स्टॉक्स लेकर आते हैं, क्योंकि स्टॉक में निवेश ज़रूरी भी है, आपकी ज़रूरत भी है और आ, आमतौर पर वो स्टॉक रिकमेंडेशंस नहीं है जैसे कि आपको बाकी जगह या चैनल्स पर मिलते हैं। वो ऐसे स्टॉक्स जिनमें कुछ थीम होती है, जिनमें कुछ आ, कुछ तयशुदा पैमाने होते हैं और उन पैमानों के आधार पर हम उन स्टॉक्स को निवेश विशेषज्ञों से बात करके पूरे कैविएट्स के साथ आपको बताने की कोशिश करते हैं। तो आप हमारे Money9 के, आ, आ, के, के नियमित हेलो Money9 के नियमित दर्शक बनिए और वहाँ सिर्फ उन स्टॉक्स को चुनिए ही नहीं जो स्टॉक हम बता रहे हैं, बल्कि उनके बारे में सवाल पूछिए हमारे विशेषज्ञ से, और आपके पास भी अपना कोई स्टॉक है उसका भविष्य क्या होगा इसके बारे में भी जानिए, क्योंकि अर्थव्यवस्था में और दुनिया की अर्थव्यवस्था में अगला एक साल काफ़ी गहरे उथल पुथल का रहने वाला है। आपके लिए समय है कि अब आप अपने स्टॉक पोर्टफोलियो पर नए सिरे से विचार करें। जिन परिस्थितियों में आपने स्टॉक पोर्टफोलियो आज से तीन चार साल पहले बनाया था, अब वो परिस्थितियां बदल रही हैं।
और इसकी बड़ी खास बात यह है कि ये ट्रेडिंग कॉल्स बिल्कुल नहीं, आज खरीदिए कल बेचिए, सुबह खरीदिए शाम बेचिए, ऐसा सट्टा बिल्कुल नहीं खेलना। ये ट्रेडिंग कॉल्स बिल्कुल नहीं है। चुन चुन के के पीछे का जो पूरा दर्शन है वो ये है कि आप अपने पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक्स को सजाइए जहाँ मध्यम से लंबी अवधि में अच्छे स्टॉक्स आप बटोर सकें, बीन सकें। जब बहुत सारे 5000 कंपनियां लिस्ट हैं, इनमें से वो कौन सी 5 कंपनियां जो आपके पोर्टफोलियो की शोभा बढ़ा सकती हैं, आपके लक्ष्य तक आपको पहुंचा सकती हैं। तो चुन चुन के में आपको खास चुने हुए स्टॉक्स मिलते हैं। ये हमारी आज इनकम की बात हुई। आगे बढ़ते हैं सर, किस्सों के सिक्के में क्या खास?
इस बार हमने जापान की बात की है तो किस्सों का सिक्का भी जापान से है। जापान के कॉर्पोरेट गवर्नेंस की हमने आपसे चर्चा की, क्योंकि जापान की कॉर्पोरेट गवर्नेंस को लेकर दुनिया में बहुत सवाल उठते हैं, काफ़ी कुख्यात कॉर्पोरेट गवर्नेंस है। इसका इतिहास क्या है, कैसे जापान की कंपनियां इतनी बड़े, कॉर्पोरेशन इतने बड़े हो गए, अंधेरे कुएं की तरह बदल गए, क्या कहाँ से जापान का ये नया कॉर्पोरेट कल्चर शुरू होता है, नया ही कहेंगे हम इसे कि, और वो इतनी ताकतवर काम जापान की कंपनियाँ हो गई कि सरकारें भी उन कंपनियों के सामने झुकती हैं। जापान के कॉर्पोरेट में आ, कल्चर के भीतर की कुछ परतें जो शायद आपको अभी तक नहीं पता होंगी, कैसे जापान के के इतिहास के वो युग जिन युगों ने एक ऐसी कारोबारी व्यवस्था दी जिस कारोबारी व्यवस्था का ने जापान को खड़ा तो किया, आधुनिकीकृत तो किया, पर जापान की कंपनियों को कामकाज के मामले में दुनिया में सबसे ज़्यादा बदनाम भी कर दिया। इस बार किस्सों के सिक्के में हमें जापान के कारपोरेट्स का बिल्कुल अनजाना सा किस्सा।
चलिए सर, चलते चलते कोई किताब, वेब सीरीज?
एक दिलचस्प किताब है, काफ़ी दिलचस्प किताब है रियन गिरार्ड की, जिसे मैं पढ़ रहा हूँ, अभी आई है, जिसका नाम है things hidden since foundation of the world. ये संस्कृतियों के आपस में आ, में बदलाव और मनुष्य ने किस तरह से संस्कृतियों को विकसित किया है और कौन-कौन से ऐसे प्रमुख सवाल जिन जो आमतौर पर आप जिन सवालों से जूझते हैं या जिनके बारे में नहीं जान जान पाते, उन पर केंद्रित किताब है, जो बिल्कुल दुनिया के धर्मों के बारे में, संस्कृति के बारे में, शहरों के बारे में, जीवों के बारे में आपकी पूरा नज़रिया बदल देगी। यानी जिस तरीके की दुनिया हम जानते हैं, देखते हैं, हमें बताई जाती, इंटरनेट हमें जैसे ही बताता है, एआई जैसी दुनिया बताता है, और जिस तरीके की धारणा हमारे दिमाग में बनी है उससे बिल्कुल अलग इसके पीछे भी एक दुनिया है, एक ऐसे बनी है। देखिए, एक बड़ी दिलचस्प किताब है, काफ़ी चर्चित किताब है रिन गिरार्ड की, things hidden since the foundation of the world.
चलिए, तो ये था हमारा सुपर पैक Economicom. अगले हफ्ते फिर नए विषय के साथ ऐसे ही डुके छुपे जो आपकी नज़रों पे नहीं है लेकिन लाने चाहिए, ऐसा एक किस्सा, एक अर्थात लेकर फिर आएंगे अंशुमान जी के साथ। फिलहाल दीजिए इजाज़त, बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार।